Hello friends, Madhumitar little kitchen में वेलकम. मैं हूं Madhumita. आज मैं और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ ये पोहे से बना हुआ बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी और क्रिस्पी नाश्ता का recipe. खाने में बहुत ही टेस्टी होगा, बनाने का तरीका अलग है ताकि ये जो नाश्ता बनेगा क्रिस्पी भी बनेगा और बहुत ही बढ़िया सा परफेक्ट बनेगा। मतलब खास तरीका से बनाएंगे, बहुत देर तक ये नाश्ता क्रिस्पी भी रहेगा और टेस्टी भी बनेगा। बच्चे बड़े सब पसंद करेंगे। सिर्फ एक कप पोहा से बनाएंगे इतना बढ़िया सा मस्त और टेस्टी और बढ़िया सा नाश्ता का recipe. सिंपल इंग्रेडिएंट और सिंपल तरीका से बनाएंगे ये पोहा की नाश्ता। चलो फिर ये बढ़िया सा recipe बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने एक बाउल में डाल देती हूँ एक कप पोहा। ये जो पोहा है मीडियम साइज़ का पोहा है, मतलब ज़्यादा पतला नहीं, जो मीडियम वाला पोहा होता है, मतलब जिससे हम लोग पोहे वगैरह बनाते हैं, इस तरीके का पोहा। पोहा का बढ़िया सा मैंने दो तीन बार अच्छी तरह से धो लिया। थोड़ा सा पानी है, आप ढक के इसको कम से कम दस मिनट तक रख दीजिए ताकि पोहा भी बढ़िया सा फूल जाएगा, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। दस मिनट के बाद देखिए थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा पानी था वो अच्छी तरह से ये पोहा एब्जॉर्ब कर लिया और बढ़िया सा ये सॉफ्ट हो गया। अब थोड़ी देर तक तो इसको मैश कर लेंगे। पोहा अगर बढ़िया सा सॉफ्ट हो जाएगा तो आसानी से ये बाइंडिंग भी हो जाएगा, मतलब अच्छी तरह से डो जैसा बन जाएगा। तो पहले सिंपल ये पोहा के ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद दूसरा इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो देखिए बढ़िया सा ये पोहा मतलब अच्छी तरह से डो जैसा बन गया। अब इसके साथ मिलाएंगे आलू। एक मीडियम साइज़ का आलू मैंने अच्छी तरह से पहले उबाल के छिलका निकाल लिया। आप चाहे तो आलू को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से आलू को डालेंगे तो वो भी बढ़िया सा ये एक साथ में मिक्स हो जाएगा। लेकिन आलू इस तरीके से मैश करना है ताकि पोहा के साथ अच्छी तरह से मतलब बाइंडिंग भी हो जाएगा और आलू के अंदर कोई गुठलियाँ वगैरह नहीं रह जाए। तो आलू को कोशिश कीजिए अच्छी तरह से पोहा के साथ मिक्स कर लेना, तभी बढ़िया सा परफेक्ट ये नाश्ता बनेगा। तो देखिए आलू और पोहा को बढ़िया सा मिक्स कर लिया। उसके बाद दूसरा इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। एक साथ में पूरा इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल ही नहीं डालना है। अब इसके साथ मिला रही हूँ एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा डालेंगे ग्रीन चिली और डाल देते हैं थोड़ी सी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप चाहे तो करी पत्ता वगैरह भी डाल सकते हैं, मैंने थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया। आप डालेंगे थोड़ी सी, यहाँ पे मैंने डाल रही हूँ धनिया जीरा पाउडर एक साथ में। आप डालेंगे थोड़ी सी अदरक की पाउडर, आप चाहे तो ऐसे मतलब नॉर्मल अदरक भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाल दिया। आप डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस, आप चाहे तो आमचूर पाउडर या चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन नींबू का रस भी डाल के भी बनाए बहुत ही टेस्टी बनता है। डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। अभी सब इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
कोशिश कीजिए अच्छी तरह से डो जैसा बनाना है, मतलब इसमें बिल्कुल ही गीला नहीं रहना है। तो मैं दिखाती हूँ किस तरीके का बनाना है। तो देखिए बढ़िया सा ये मिक्स हो गया, मतलब बाइंडिंग तो परफेक्ट है, अच्छी तरह से इसमें बॉल्स भी बन रहे हैं। मैं दिखाती हूँ। तो देखिए सब इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिल गया, अच्छी तरह से बॉल्स बन रहे हैं। लेकिन इसको और भी बढ़िया सा क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा इस रेसिपी के लिए खास इंग्रेडिएंट्स। ऐसे ही नॉर्मल ये पोहे से तो बन जाता है, लेकिन थोड़ा सा क्रिस्पी बनाना है और कम ऑयली बनाना है तो एक चम्मच चावल का आटा ज़रूर डालना। अच्छी तरह से मिला दिया, बढ़िया सा परफेक्ट ये डो बन गया। तो देखिए आसानी से शेप भी दे सकते हैं। आप चाहे तो चावल का आटा नहीं डाल के भी बना सकते हैं, ऐसा ही बन जाएगा। लेकिन एक चम्मच चावल का आटा डाल के बना के देखिए क्रिस्पी भी बनता है और बहुत ही कम ऑयल एब्जॉर्ब करेगा। तो देखिए मैंने इस तरीके से गोल गोल बना रही हूँ। आप चाहे तो गोल बॉल जैसा बना सकते हैं, लेकिन मैंने इस तरीके की पेड़े जैसा बना रही हूँ। तो देखिए मैंने इस तरीके से बना लिया। अब इसको फ्राई करने का तरीका अलग-अलग होता है। मैं सिंपल इसको ऐसा ही फ्राई करूँगी, लेकिन आप चाहे तो इसको थोड़ा सा सूखा मैदा, मतलब मैदा के ऊपर कोट भी कर सकते, ऐसा फिर ब्रेड क्रम्स डाल के इसके ऊपर कोट करके भी बना सकते, लेकिन मैंने सिंपल तरीके से बनाऊंगी। आप आपका मनपसंद किसी भी तरीक़ा से फ्राई कर सकते हैं। ऐसे ही सिंपली फ्राई करेंगे तो ये भी बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अगर इसके ऊपर थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स कोटिंग करके डालेंगे तो वो भी बढ़िया सा क्रिस्पी बनता है, लेकिन मैं सिंपल तरीके से बना के दिखाऊंगी, ये भी बहुत ही मस्त क्रिस्पी बनता है। एक तरफ होने के बाद दूसरा तरफ पलटाएंगे। बहुत ही कम हीट में फ्राई नहीं करना है। पहले अच्छी तरह से ऑयल को गर्म कर लेना है। ठंडा ऑयल में इसको बिल्कुल ही नहीं डालना है और बहुत ही ठंडा ऑयल में इसको डालेंगे तो ये ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब करेगा। तो इसीलिए पहले अच्छी तरह से ऑयल को गर्म करना है, उसके बाद ये डाल के, मतलब ये नाश्ता डाल के मीडियम हीट में इसको फ्राई करना है। थोड़ी देर में ये अच्छी तरह से पक जाएगा। तो देखिए बढ़िया सा फूल रहा है ये। गैस का हीट मीडियम है, कम से कम पाँच मिनट तक बढ़िया सा इसको फ्राई करना है। तो देखिए पाँच मिनट में परफेक्ट ये बन गया। अब मैंने निकाल लेती हूँ। ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा, लेकिन रियली बहुत ही क्रिस्पी भी बनेगा और टेस्टी भी बनेगा। तो दूसरा बैच भी मैंने इसी तरीके के पहले डाल लिया। अच्छी तरह से देखिए ये निकाल लेती हूँ। रियली बहुत ही मस्त और क्रिस्पी बनता है। देख के पता लग रहा है ना कितना क्रिस्पी बनी है। एक चम्मच चावल का आटा ये पोहा के साथ मिलाने के बाद इसका रिजल्ट ऐसे ही बढ़िया सा आया। देखिए कितना क्रिस्पी बनी है। दूसरा बैच भी इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लेकिन गैस का हीट मीडियम रख के इस नाश्ता को फ्राई करना है। मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी कितना परफेक्ट अंदर का टेक्सचर है और कितना क्रिस्पी है। तो बढ़िया सा ये फ्राई हो रहा है।
इसी तरीके से आप लोग इस पोहे का नाश्ता बना के देखिए, आई होप सबको बहुत पसंद आएगा। देखने में जितना ही सुंदर है, खाने में उतना ही टेस्टी होगा। चाय के साथ खा सकते, ऐसा फिर सॉस के साथ, कोई भी चटनी के साथ ये नाश्ता बहुत ही मस्त और बढ़िया सा लगेगा। पहले देखिए कितना बढ़िया सा मस्त देखने में लग रहे हैं। बढ़िया सा फूल गया, ऊपर क्रिस्पी है, अंदर थोड़ा सा सॉफ्ट है। परफेक्ट ये क्रिस्पी और बढ़िया सा नाश्ता बन गया। चलिए अब तोड़ के भी दिखाती है अंदर का टेक्सचर कितना मस्त है। तो देखिए कितना क्रिस्पी बन गए ना। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।